आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। समाकलन एक बटे में x minus x cube d x बराबर है log x माइनस एक बटा दो log एक minus x square plus c है। तो ये एक तरह से हमें कथन दिया गया और हमसे पूछा गया है कि क्या ये कथन सत्य है, मतलब क्या इसका मान यही होगा, इस समाकलन का मान जो हमें ये दिया गया है क्या ये यही होगा या कुछ और होगा, हमें ये बताना है। तो उसके लिए हमें इसको सरल करना पड़ेगा। तो हम मान लेते हैं, माना i बराबर समाकलन क्या हो जाएगा, एक बटे में x माइनस का x क्यूब dx। ठीक है, अब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, समाकलन एक बटे में इन दोनों में से मैं x कॉमन ले लूँगा तो क्या बचेगा, एक माइनस का एक्स स्क्वायर और dx। ठीक है, अब इसके बाद मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, समाकलन एक बटे में x और यहाँ पर a plus b a minus b लग जाएगा, तो वो क्या होता है a square minus b square, तो यानी कि एक प्लस एक्स और एक माइनस एक्स और dx। ठीक है, तो इसके बाद कितना हो जाएगा ये i बराबर, बताइए। अब यहाँ से मैं क्या करूँगा, एक बटे में x, एक माइनस एक्स और एक प्लस एक्स, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ आंशिक भिन्न से, a बटे में, बताइए a बटे में मैं इसको लिख सकता हूँ a बटे में x प्लस b बटे में एक माइनस एक्स और प्लस c बटे में एक प्लस एक्स। ठीक है, अब जब एलसीएम लूँगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, a, a में किसकी गुणा होगी, एक माइनस एक्स और एक प्लस एक्स की, फिर प्लस b में गुणा होगी एक प्लस एक्स और x की, और c में किसकी गुणा होगी, एक माइनस एक्स और x की। ठीक है, तो यहाँ से एक बराबर किसके हो जाएगा, a एक माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस ये हो जाएगा आपका बी एक्स और प्लस बी एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पर हो जाएगा ये आपका सी एक्स और माइनस का सी एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो एक बराबर क्या हो जाएगा, ए माइनस का a x square plus b x plus b x square plus c x minus c x square. तो एक्स स्क्वायर वालों की तुलना करेंगे अगर तो देखेंगे कि क्या है, माइनस का ए प्लस का बी माइनस का सी, और यहाँ पर तो एक्स स्क्वायर का गुणांक है ही नहीं, यानी कि ये ज़ीरो के बराबर होगा। फिर एक्स वालों की तुलना करेंगे तो एक्स वाले क्या क्या है यहाँ पे, एक तो बी और एक सी, तो बी प्लस सी किसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि एक्स का भी गुणांक नहीं है तो बी प्लस सी बराबर जीरो होगा। फिर अचर पद, अचर पद यहाँ पर सिर्फ क्या है, ए, ठीक है, और यहाँ पे अचर पद है एक तो a बराबर एक होगा, ठीक है। जब a बराबर एक है तो यहाँ पर रख देंगे तो माइनस एक प्लस बी माइनस सी बराबर ज़ीरो, यानी b माइनस सी बराबर कितना हो जाएगा एक, और एक हमारे पास ये वाली समीकरण है तो क्या हो जाएगा b प्लस सी बराबर ज़ीरो। दोनों को सरल कर लेंगे तो c से c कट जाएगा, जोड़ देंगे तो दो बी हो जाएगा, दो बी बराबर एक, यानी b बराबर एक बटा दो। तो यहाँ से c बराबर क्या होगा, माइनस का b, यानी ये कितना हो जाएगा, माइनस का एक बटा दो। सबके मान आ चुके हैं ए बी सी के। तो अब हमारी समीकरण क्या हो जाएगी, i बराबर a का मान कितना है एक, ठीक है, समाकलन डी एक्स बटे में x, ठीक है। उसके बाद क्या था, b बटे में एक माइनस एक्स, और b का मान आया है एक बटा दो, तो प्लस एक बटे में दो समाकलन डी एक्स बटे में एक माइनस का x। फिर प्लस क्या था, प्लस था c, और c का मान है माइनस एक बटा दो समाकलन डी एक्स बटे में एक प्लस एक्स। अब हमें पता है कि जो समाकलन होता है डी एक्स बटे एक्स का वो क्या होता है, लॉग मॉड एक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, लॉग मॉड एक्स फिर प्लस एक बटा दो, ये कितना हो जाएगा, लॉग मॉड एक माइनस एक्स। अब एक माइनस एक्स को एक तरह से हमने टी माना है तो इसमें का जो अवकलन होगा वो बटे में आएगा, यानी कि माइनस एक बटे में आ जाएगा। फिर ये क्या है, माइनस एक बटा दो लॉग मॉड के अंदर कितना हो जाएगा, एक प्लस एक्स और प्लस सी। सी यहाँ पर समाकलन स्थिरांक है, तो ये हो जाएगा लॉग मॉड एक्स माइनस एक बटा दोनों में से कॉमन, और ये हो जाएगा लॉग मॉड के अंदर एक minus x plus log mod के अंदर एक प्लस एक्स ब्रैकेट बंद और प्लस का सी। तो उसके बाद ये हो जाएगा लॉग मॉड के अंदर x माइनस एक बटा दो। अब आपने एक सूत्र पढ़ा है, कौन सा वाला, वो ये होता है कि log m minus sorry log m plus log n, तो ये किसके बराबर होता है, लॉग m गुणा में n के। तो ये log m है और ये log n है, तो ये कितना हो जाएगा log m गुणा में n, यानी एक माइनस एक्स और गुणा में एक प्लस एक्स और प्लस सी, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा लॉग मॉड के अंदर x माइनस एक बटा दो लॉग मॉड के अंदर एक माइनस क्या हो जाएगा, एक a plus b a minus b a minus a square minus b square, यानी एक माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस का सी, तो आई बराबर हमारा ये आ गया। अब देखिए ऊपर जो इन्होंने हमें दिया है, हमने इन्होंने भी हमें यही दिया है, इन्होंने बस मॉड नहीं लगाया है, बाकी होता यही है मान log x माइनस एक बटा दो log एक minus x square plus c। तो इसका मतलब, और हमारा भी यही आ रहा है आई का मान, ठीक है, जो समाकलन का मान आया है, इसका मतलब जो कथन हमें दिया गया है ये कथन बिल्कुल सत्य है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।